हेलो बच्चों, I am Rashmi, your MathsTeacher. तो इस वीडियो में हम देख रहे हैं हमारी एक्सरसाइज 11.2 का इंट्रोडक्शन। तो 11.1 में हमने किसी लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस, डायरेक्शन रेशियोज कैसे फाइंड करते हैं ये हमने यहाँ पे देखा था। और हमने अगर वो दो पॉइंट से पास हो रही है तो उस लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस कैसे फाइंड करते हैं ये भी हमने वहां पे देखा था। तो बहुत सारे टॉपिक्स हमने पढ़े थे, लेकिन इस एक्सरसाइज में हम मेनली देखेंगे कि उन लाइंस की इक्वेशन कैसे फाइंड करते हैं जो लाइन आपकी थ्री डी में है। एक थ्री डायमेंशन में अगर एक लाइन है तो आप उसकी इक्वेशन कैसे फाइंड करोगे, ये हम इस एक्सरसाइज के अंदर देखने वाले हैं। तो देखो टू डी में तो आपको लाइन की इक्वेशन फाइंड करने आती है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस हमने क्लास 11 में पूरा टू डी पढ़ा है, टू डायमेंशन। इस लाइन की इक्वेशन को फाइंड करने के लिए कभी हमें एंगल दिया होता था, कभी इंटरसेप्ट दिए होते, तो अलग अलग कंडीशन होती थी जिसकी हम यहाँ पे लाइन की इक्वेशन बना लेते थे। बट अब आपकी जो लाइन है वो कहाँ है, स्पेस में है। स्पेस में मतलब इस तरह से इस पे तीन फोर्स काम करे, तीन एक्सिस के थ्रू बन रही है, एक्स वाई जेड तीन एक्सिस है। तो ये इस तरह से हवा में है। अब आपको इसकी इक्वेशन यहाँ पर बनानी है और एवरी लाइन की इक्वेशन जो आप बनाओगे वो उस लाइन की एक यूनिक इक्वेशन होगी। उसकी अगर वो इक्वेशन है तो और किसी की इक्वेशन वो यहाँ पर नहीं होगी। तो वो लाइन की इक्वेशन कैसे फाइंड करेंगे, कुछ न कुछ हमें कंडीशन दी होगी। जैसे यहाँ पे थीटा गिवन होता था, इंटरसेप्ट गिवन होता था, तो लाइन की इक्वेशन बनाने के लिए हमें भी यहाँ पे दो कंडीशन दी होगी। और वो दो कंडीशन क्या होगी, तो इन दो कंडीशन के थ्रू हम किसी भी लाइन की इक्वेशन निकाल लेंगे। तो पहली कंडीशन आपको यहाँ पे ये दी होगी कि वो जो लाइन होगी वो किसी एक पॉइंट से पास हो रही होगी, किसी एक गिवन पॉइंट से पास हो रही होगी। दैट मीन्स वो आपको पॉइंट वहां पे गिवन होगा और वो किसी वेक्टर के क्या होगी, पैरेलल होगी। तो पहली कंडीशन अगर आपको लाइन की इक्वेशन निकालनी है तो एक पॉइंट से तो वो पास होनी चाहिए, वो पॉइंट आपको गिवन होगा और किसी वेक्टर के पैरेलल होगी। तो देखो ये एक पॉइंट है, इस एक पॉइंट से बहुत सारी लाइंस पास हो सकती है ना, इन्फाइनाइट लाइंस पास हो सकती है। बट अगर मैं कहूं कि नहीं मुझे इस डायरेक्शन का चाहिए वो लाइन, तो उस पॉइंट से इस डायरेक्शन में एक ही लाइन यहां पर पास होगी। तो डायरेक्शन अगर हमको दे दिया है तो वेक्टर क्या होता है, वेक्टर उसको डायरेक्शन देगा। तो दैट मीन्स वो लाइन आपकी क्या हो जाएगी, यूनिक हो जाएगी। भाई इस डायरेक्शन में चाहिए तो ये होगी, इस डायरेक्शन में चाहिए तो ये होगी, इस डायरेक्शन में चाहिए तो ये होगी, लेकिन पॉइंट से तो बहुत सारी लाइन्स पास हो सकती है। फिर आपको दूसरा कंडीशन दिया कि equation of line passes through two given point. तो आपको एक पॉइंट ये दिया हुआ है, एक पॉइंट यहाँ दिया हुआ है, तो दो पॉइंट से आपको पता है हमेशा एक ही लाइन क्या होती है, पास होती है। तो ये भी लाइन यूनिक हो जाएगी और ये भी लाइन आपकी क्या हो जाएगी, यूनिक हो जाएगी। तो वन बाय वन अब इसको हम डीप में समझते हैं कि इस कंडीशन में कैसे आएगी, इस कंडीशन में कैसे आएगी। अगर आपके पास एग्जाम आने वाले और टाइम कम है तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला लर्न कर सकते हो इन दोनों के लिए और आप एक्सरसाइज को कर सकते हो। तो यहाँ पे जो आप इक्वेशन निकालोगे लाइन की, वो दो आंसर हमें मिलेंगे। आपको आंसर यहाँ वेक्टर फॉर्म में भी मिलेगा और कार्टेशियन फॉर्म में भी मिलेगा। यानी वो लाइन जिसका डायरेक्शन हो वो भी आप लिख सकते हो और कार्टेशियन फॉर्म जिसमें आपके यहाँ पे क्या होंगे, एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट की फॉर्म में है ना। तो क्यों एड्रेस बता दोगे ना भाई, ये लाइन है, इसका ये कोऑर्डिनेट है, ये कोऑर्डिनेट है, ये कोऑर्डिनेट है, तो कार्टेशियन फॉर्म हो गया। और वेक्टर फॉर्म क्या होगा, जिसमें यहाँ पे इसके साथ साथ में आपके पास क्या होगा, पूरी वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन होगी जिसमें A I cap plus B J cap plus आपका, अ, सी के कैप इस फॉर्म में होगी, तो मतलब उसका डायरेक्शन भी वहां पर होगा। तो यहाँ पर भी आपको दो तरह के, अ, फॉर्मूला मिलेंगे, यहाँ पर भी आपको दो तरह के फॉर्मूला मिलेंगे, एक वेक्टर फॉर्म मिलेगा, एक कार्टेशियन फॉर्म, यहाँ पे भी वेक्टर फॉर्म मिलेगा और एक कार्टेशियन फॉर्म मिलेगा। तो इस मेथड से हमें यहाँ पे टोटल चार फॉर्मूलाज मिलने वाले हैं। तो फर्स्ट हम फाइंड करें इक्वेशन ऑफ लाइन, जिसमें आपको एक पॉइंट दिया होगा और ये किसी वेक्टर के पैरेलल होगी, और ये लाइन आपकी क्या है, स्पेस में है, तो मैंने यहाँ पे थ्री डायमेंशन स्पेस बना लिया, एक्स वाई जेड तीन एक्सिस बना ली। अब क्या है, अब आपको कहा है कि ये जो लाइन है इस पे एक पॉइंट गिवन है, तो लेट मैं ये पॉइंट यहाँ पे बना लेती हूँ ए, और हमेशा याद रखना पॉइंट एक्स वाई जेड कभी भी नहीं होगा, पॉइंट आपका X one Y one Z one X two Y two Z two ऐसे हो सकते हैं, क्योंकि आप एक इक्वेशन बना रहे हो तो इक्वेशन में एक्स वाई जेड क्या होते हैं वहां पे वेरिएबल की फॉर्म में आते हैं ना। तो इस पॉइंट को हम यहाँ पे ले रहे हैं एक्स वन वाई वन और जेड वन ले लिया, ठीक है। अब कहा एक वेक्टर है जो इसके पैरेलल है, तो हम यहाँ पे एक वेक्टर भी बना लेते हैं, तो ये मैंने इसी के पैरेलल यहाँ पे एक वेक्टर बना लिया, ठीक है। ये वेक्टर मैंने यहाँ पे इसको नाम दे दिया बी है। अब ये वेक्टर है तो इसी फॉर्म में होगा, A I cap plus B J cap plus C K cap. तो ये पॉइंट हमें गिवन होगा, ये वेक्टर हमें यहाँ पे गिवन होगा, तब आप यहाँ पे एक इक्वेशन इस लाइन एल की बना करके दिखाओ। तो एक्चुअल में इक्वेशन होती क्या है, आप इक्वेशन से क्या समझते हो? इक्वेशन का मतलब यहाँ पे ये होता है कि इस लाइन पे जितने भी पॉइंट्स हैं वो उसको सेटिस्फाई करें, ठीक है। जैसे हमारी कोई लाइन की इक्वेशन टू डी में हम बनाते थे कि x plus y equal to five है, तो यहाँ x की जगह टू रख सकते हैं, तो इस लाइन पे क्या क्या पॉइंट होंगे, x की जगह टू रख सकते हो, y की जगह थ्री रख सकते हो, x की जगह फाइव रख सकते हो, y की जगह जीरो रख सकते हो। तो ये सारे पॉइंट जो है वो इसको यहाँ पे सेटिस्फाई करें। तो कहने का मतलब यहाँ पे क्या है कि इस पॉइंट के यहाँ पे जितने भी कोऑर्डिनेट्स है, यहाँ जो कोऑर्डिनेट, यहाँ जो कोऑर्डिनेट, जो भी कोऑर्डिनेट है उसके अंदर हम यहाँ पे कोई ना कोई एक रिलेशन निकाल लें इस तरह का कि x plus y plus z, इस तरह का हम कोई ना कोई रिलेशन निकाल लें जिसको ये सारे पॉइंट क्या करते हो, सेटिस्फाई करते हो। इसको हम यहाँ पे क्या कहते हैं, एक इक्वेशन कहते हैं, ठीक है। तो अब एक इक्वेशन बनाओगे तो उसमें एक्स वाई जेड भी होना चाहिए। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक ऑर्डिनरी कोई भी आर्बिट्री पॉइंट लेते हैं पी, क्योंकि इस पे तो बहुत सारे पॉइंट होंगे, बट हमारी equation X Y Z form में होनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे एक्स वाई जेड कोई भी यहाँ पे आर्बिट्री पॉइंट इसके ऊपर ले लिए, ठीक है। अब मुझे इस लाइन की इक्वेशन बनानी है, तो आप यहाँ पे देखो, और ये सारा कुछ हम वेक्टर की हेल्प से ही करेंगे। मैंने आपको पहले ही कहा था कि चैप्टर 11 जो है वो चैप्टर 10 आएगा तभी आप इसको इजीली कर पाओगे, और यहाँ पे वैसे भी एक वेक्टर आ ही रहा है तो पूरा का पूरा वेक्टर की हेल्प लेकर के ही हम इसको सॉल्व करेंगे। तो देखो लाइन के अंदर या स्पेस में कोई एक पॉइंट ए है तो क्या आप इसका पोजीशन वेक्टर बता सकते हो? पोजीशन वेक्टर का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, इसकी ओरिजिन से डिस्टेंस ओ ए हम यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो ओ ए यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो ओ ए हमारा यहाँ पे क्या पोजीशन वेक्टर ये इसकी क्या बता रहा है, ए पॉइंट की पोजीशन बता रहा है, और इसको हम शॉर्ट में वेक्टर ए नेम कर देते हैं। तो आपको पता ही कैसे आएगा, x minus zero i cap, sorry x one, ये क्या है आपका एक्स वन है ना, x one minus zero i cap, y one minus zero. तो इस तरह से आप यहाँ पे इसको वेक्टर ए को भी लिख सकते हो। तो वो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, x one i cap plus y one j cap plus आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, जेड वन के कैप हो जाएगा। तो ये हमारा हो गया। सेम आप यहाँ पे ओ पी, ये जो पी पॉइंट हमने इस लाइन पे कहीं पर भी एक आर्बिट्री पॉइंट लिया उसका भी पोजीशन वेक्टर हम निकाल सकते हैं। ओके, तो मैंने लिख लिया ओ पी एक पोजीशन वेक्टर है जिसको हम वेक्टर आर कह रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारा ओ ए हमने वेक्टर ए ले लिया, ओ पी हमने यहाँ पे वेक्टर आर ले लिया। क्या हम इसके अंदर ट्राइंगल लॉ लगा करके ए पी वेक्टर निकाल सकते हैं? इजीली निकाल सकते हैं। तो ट्राइंगल लॉ से हमारा यहाँ पे क्या होगा कि इस तरह से समझो कि ये सबसे बड़ी साइड है ना, तो this side plus this side equal to this side हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर हम ट्राइंगल लॉ लगाते हैं तो O A vector this vector plus A P vector, तो O A vector plus A P vector equal to आपका क्या हो जाएगा, यहाँ ओ पी वेक्टर हो जाएगा। ओ ए को हमने वेक्टर ए नेम दिया तो वेक्टर ए लिख लेते हैं। ए पी का हमारे पास कोई नेम नहीं ना हमने इसको कैलकुलेट किया है, और ओ पी को हमने यहाँ पे वेक्टर क्या कहा है, आर कहा है। अब एपी वेक्टर कहाँ से आएगा, तो अभी जस्ट हमने पढ़ा है पीछे चैप्टर टेन के अंदर कि ये जो लाइन है, है ना, दो पॉइंट को ज्वाइन करने से हम एक वेक्टर निकाल सकते हैं, this minus this, this minus this, i cap j cap लगा करके। अब आपको कहा है कि ये जो वेक्टर है वो इस वेक्टर के यहाँ पर क्या है, पैरेलल है। तो पैरेलल वाले में क्या रिलेशन होता है, कोई भी दो वेक्टर्स आपको पैरेलल शो करने हो या वो पैरेलल हो तो हमारे पास एक रिलेशन होता है। क्या रिलेशन होता है कि vector A equal to lambda of vector B. अगर ये दोनों आपस में पैरेलल है या कोलीनियर है तो ये रिलेशन होता है। या फिर vector B equal to lambda of vector है, ये हमने पढ़ा है चैप्टर टेन के अंदर, नहीं पढ़ा है पीछे जाके वापस देखो। कोलीनियर शो करना हो, पैरेलल शो करना हो तो ये हमारी कंडीशन होती, तीन होती थी बट अभी हम यहाँ पे ये ले रहे हैं, या तो ये कर दो या A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two कर दो, या L one equal to L two, M one equal to M two, इनके डायरेक्शन कोसाइंस इक्वल कर दो। तो यहाँ ये दोनों पैरेलल है तो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, vector A equal to lambda vector B, यानी कि A P equal to lambda vector B हो जाएगा। ठीक है, तो मैंने लिया AP vector equal to lambda B vector. अब एपी की वैल्यू को आप यहाँ पे रख दो, तो यहाँ हम लिख लेते हैं from first and second, from first and second we have vector A, AP की जगह पे हमने रखा ए प्लस एपी है ना, तो हाँ plus lambda B vector equal to R vector. तो this is your equation of line in a space, जिसका क्या एक पॉइंट आपको पता हो, इस लाइन के ऊपर कोई भी एक पॉइंट आपको पता हो और वो किसी वेक्टर के पैरेलल है, वो भी आपको यहाँ पर पता हो। तो ये लाइन की इक्वेशन जो आपकी आ रही है ये किस फॉर्म में आ रही है, वेक्टर फॉर्म में आ रही है। ओके, तो ये हमारी लाइन की इक्वेशन है जो आपको यहाँ पे याद रखनी है। अब आपको क्वेश्चन किस तरीके से आएगा, अभी एग्जांपल करते हैं। एक पॉइंट आपको दिया होगा, मान लो वन टू थ्री दिया है और एक वेक्टर आपको दिया हुआ जैसे कि two I cap plus three J cap plus nine K cap आपको दिया। अब आप लाइन की इक्वेशन बनाओ तो आपको यहाँ पता होना चाहिए कि ए कैप, ए वेक्टर क्या है, बी वेक्टर क्या है और आर वेक्टर क्या है। तो वेक्टर ए जो है, जो, जो पॉइंट आपको गिवन होगा ना उससे आपको एक वेक्टर यहाँ पे बनाना पड़ेगा। मान लो कि अगर आपको टू फोर फाइव पॉइंट इस पे दिया हुआ है तो आप इससे वेक्टर बनाओगे two I cap plus four J cap plus five K cap, ये वेक्टर आप बनाओगे। फिर आर वेक्टर आपका यहाँ पे क्या होगा, तो आर वेक्टर उस पे कोई आर्बिट्री पॉइंट आप ले रहे हो तो उससे जो आप वेक्टर बनाओगे X I cap plus Y J cap plus Z K cap, वो आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, आर्बिट्री वेक्टर, ये आर वेक्टर यहाँ पे हो जाएगा। ये वेक्टर ए आपको जो पॉइंट्स गिवन होंगे उससे बनाना है। आर वेक्टर हमेशा आपका यही रहेगा कि एक आर्बिट्री पॉइंट हमने कोई भी उस पर लिया है तो ये आपका वेरिएबल फॉर्म में ही रहेगा। तो ये आपका ए वेक्टर हो गया, ये आपका आर वेक्टर हो गया, और बी वेक्टर क्या होगा, तो बी वेक्टर आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन होगा। तो बस आपको कुछ भी नहीं करना है, इसमें इन तीनों वेक्टर्स की वैल्यू पुट कर देना है बस, और कोई काम आपको नहीं करना है। एक पॉइंट आपको दिया है उससे वेक्टर ए बना दोगे, वेक्टर आर आपका वैसे भी एक्स वाई जेड से बनेगा, वेक्टर बी आपको गिवन होगा, तीनों इसमें पुट कर दो और आपका काम यहाँ पे हो गया कि आपने इक्वेशन ऑफ लाइन बना ली। तो देखो ये हम वेक्टर फॉर्म में हमारी, इसका एक एग्जाम्पल करते हैं। तो एग्जाम्पल नंबर सिक्स देखो, find the vector and Cartesian equation. Cartesian equation हम बाद में करेंगे, इससे आगे हमें पढ़ेंगे। अभी हमने सिर्फ पढ़ा है कि वेक्टर इक्वेशन कैसे बनाते हैं। तो अ लाइन थ्रू, तो यहाँ बना दो, एक लाइन है जो पॉइंट ए से पास हो रही है, तो फाइव टू माइनस फोर से पास हो रही है, और एक वेक्टर है, ये आपकी लाइन है, लाइन एक्सटेंड एंडलेसली एक्सटेंड हो सकती है, और ये वेक्टर है कि जो एक ही डायरेक्शन में एक्सटेंड हो सकता है। तो ये हमारा हमेशा क्या होता है, वेक्टर बी होता है, तो three I cap plus two J cap minus eight K cap होता है। ये दिमाग में रखना है। अब इसके बाद आपकी वेक्टर की इक्वेशन बनाने का फॉर्मूला क्या होता है, तो वेक्टर की इक्वेशन बनाने का फॉर्मूला होता है हमारे पास R vector equal to A vector plus lambda B vector होता है। आप चाहो तो आर वेक्टर को मर्जी से आप यहाँ पे X I cap plus Y J cap plus Z K cap put कर सकते हो, नहीं तो आर वेक्टर को आर वेक्टर ही यहाँ पर छोड़ सकते हो, ये आपकी मर्जी है ना। तो हम मेनली हम जब यहाँ पे लिखते हैं तो हम इसको आर वेक्टर ही लिखते हैं। अब देखो बी तो आपको गिवन है, अगर इसमें कंफ्यूज नहीं होना है तो देखो बी आपको गिवन है, वेक्टर ए आपको यहाँ से बनाना है, तो यहाँ से बनाओगे तो वेक्टर ए कितना हो जाएगा, five I cap plus two J cap minus four K cap हो जाएगा। तो रख दो वेक्टर ए की जगह पे five I cap plus two J cap minus four K cap हो गया, ठीक है। फिर प्लस लैम्डा वेक्टर बी, तो वेक्टर बी आपको क्वेश्चन में गिवन है three I cap plus two J cap minus eight K cap. ये आपके क्या हो गया, इक्वेशन ऑफ लाइन in vector form. बस इतना सिंपल सा आपका क्वेश्चन है कि आपको सिर्फ इसमें क्या करना है, इस फॉर्मूले के अंदर आपको यहाँ पे वैल्यूज को पुट कर देना है। ठीक है, तो हमने वेक्टर ए की वैल्यू रख दी, वेक्टर बी की वैल्यू रख दी, lambda as it is, this is the required equation. तो ये वेक्टर फॉर्म हो गया, तो फॉर्मूला याद रख लो और इस तरह से सॉल्व करना है। अब इसी फर्स्ट कंडीशन की कार्टेशियन फॉर्म देखें कि जब आपको एक पॉइंट गिवन हो और एक वेक्टर गिवन हो तो कार्टेशियन फॉर्म आप कैसे निकालोगे। तो आपको कुछ नहीं करना, बस इसको सॉल्व कर लो। देखो हम इसी वेक्टर फॉर्म को लेकर के चलेंगे। वेक्टर फॉर्म हमारी क्या है, vector A plus lambda vector B equal to R vector. अब आप इसमें आप क्या करो, वैल्यू पुट करके और इसको बस सॉल्व कर लो। तो वेक्टर आर आपको पता ही क्या होता है, X I cap plus Y J cap plus Z आपका कितना होता है, के कैप होता है। और वेक्टर ए जो हमें पॉइंट्स गिवन होते हैं उनको हम X one Y one Z one कहते हैं। तो X one I cap plus X two sorry Y two J cap plus no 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 X one Y one Z one, Z one K cap हो गया। ठीक है, और प्लस फिर लैम्बडा, तो वेक्टर बी जो आपको क्वेश्चन में गिवन होता है, तो क्वेश्चन में जो गिवन था उसको हमने यहाँ पे क्या कहा था, तो हमने उसको कहा था ए आई कैप प्लस आपका यहाँ पर ये देखो, ये देखो ये गिवन, ये हमने लिखा ना A I cap plus B J cap plus C cap cap कहा था। ये वेक्टर ए ये रहा, वेक्टर आर ये रहा और वेक्टर बी हमारा ये रहा। तो A I cap plus B J cap plus आपका सी क्या हो गया यहाँ पर, के कैप हो गया। तो बस अब इसको आप सॉल्व कर लो। तो सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पे सबसे ईजी वे क्या है, यहाँ लैम्बडा है ना, इसको उधर भेज देते हैं। तो देखो ये उधर जाएगा तो सॉल्व करना, देखो इधर भी आई है इधर भी आई है, तो आई तो हमारा बाहर आ गया, अंदर क्या बचा, एक्स माइनस एक्स वन बचा। ठीक है, फिर प्लस अब ये भी उधर जाएगा तो यहाँ जे कैप तो एज इट इज, और ये क्या हो जाएगा, वाई माइनस का वाई वन हो जाएगा। फिर ये भी उधर जाएगा तो यहाँ के कैप कॉमन आ जाएगा और ये क्या हो जाएगा, जेड माइनस का जेड वन हो जाएगा। ठीक है, अब इधर क्या होगा, लैम्बडा अंदर मल्टीप्लाई कर दो, A lambda I cap plus B lambda J cap plus C lambda K cap हो गया। कंपेयर करो आई का आई का ए से, जे का जे से, के का के से, क्योंकि कार्टेशियन फॉर्म क्या होती है जिसमें कोऑर्डिनेट्स होते हैं एक्स वाई जेड, यही तो होती है कार्टेशियन फॉर्म। क्या आप ग्राफ में जाके प्लॉट कर लो तो देखो कंपेयरिंग कंपोनेंट्स को कंपेयर कर रहे हैं। ठीक है, तो कितना करो, एक्स माइनस एक्स वन किसके इक्वल हो जाएगा, ए लैम्बडा के, y minus Y one J वाला जे से, तो ये आपका बी लैम्बडा, फिर z माइनस जेड वन किसके हो जाएगा, तो सी लैम्बडा। तो हम यहाँ से लैम्बडा की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो ए को उधर ले जाओ, x minus X one upon A equal to lambda, y minus Y one upon B equal to lambda, फिर z minus Z one upon C equal to lambda. अब तीनों लैम्बडा के इक्वल है, तो ये आपके एक्स वाला हो गया, वाई वाला हो गया, जे, ये आपका जे वाला हो गया, जेड वाला। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट आपके क्या हो जाएंगे, x minus X one upon A. अगर ये तीनों के राइट इक्वल है तो लेफ्ट भी तो इक्वल हो जाएंगे ना। देखो ये भी लैम्बडा के इक्वल, ये भी लैम्बडा के इक्वल, ये भी लैम्बडा के इक्वल है, तो ये तीनों यहाँ पर क्या हो जाएंगे, इक्वल। ये B equal to Z minus Z one upon C हो गया। तो ये आपके यहाँ पे क्या है, this is Cartesian form of equation.
तो कार्टेशियन फॉर्म लिखना है तो ये याद रखना है और वेक्टर फॉर्म लिखना है तो ये याद रखना है। अब यहाँ पे आपको पता है एक्स वाई जेड तो ये ऐसे ही रहेंगे, एक्स वाई जेड तो कोई भी लाइन के ऊपर कोई भी पर्टिकुलर पॉइंट है, जो लाइन के ऊपर इनफाइनाइट पॉइंट है उनको ये एक्स वाई जेड डिनोट कर रहा है। वो पॉइंट यहाँ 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 जितने भी हो सकते हैं उनको ये एक्स वाई जेड डिनोट कर रहा है। X one Y one Z one क्या होंगे, जो पॉइंट आपको गिवन होंगे लाइन के ऊपर। जैसे हमारा जो क्वेश्चन था उसमें आपको ये पॉइंट गिवन है फाइव टू माइनस फोर, तो ये X one Y one Z one आपके ये होंगे। और ए बी सी क्या होते हैं, तो ए बी सी आपके डायरेक्शन रेशियोज होते हैं। तो डायरेक्शन रेशियोज क्या होता है, ये वेक्टर है ना, तो वेक्टर में आई जे के के जो कंपोनेंट्स है वो आपके ए बी सी यहाँ पर होंगे। तो अब इसी क्वेश्चन को हमें, ये तो हमारी कौन सी फॉर्म थी, वेक्टर फॉर्म थी, कार्टेशियन फॉर्म में आंसर निकालना हो तो ठीक है, तो हमने यहाँ कार्टेशियन फॉर्म का फॉर्मूला लिख दिया। अब वैल्यू अब यहाँ पे पुट करके इसको सॉल्व कर लो। तो ये x माइनस एक्स वन कितना है, तो फाइव है, तो x माइनस फाइव और आपका डायरेक्शन रेशियो थ्री, तो x माइनस फाइव बाई कितना हो गया आपका यहाँ पर थ्री हो गया। फिर नेक्स्ट आपका यहाँ पे कितना हो जाएगा, y माइनस वाई वन कितना है, तो ये आपका टू है, तो y माइनस टू और b कितना है, तो ये भी आपका टू है। फिर z माइनस जेड वन, तो z माइनस माइनस फोर, तो ये आपका z प्लस फोर हो गया, अपॉन c कितना है, तो माइनस का एट है। बस आपको यहाँ पे वैल्यू पहचाननी आनी चाहिए। This is the Cartesian, this is the equation of line in Cartesian form, this is the equation of line in vector form, this is equation of line in Cartesian form हो गया। तो ये हमारा यहाँ पे क्या हो गया, फर्स्ट पार्ट समझ में आ गया कि हमारा इक्वेशन ऑफ लाइन अगर आपकी यहाँ पे एक पॉइंट गिवन हो, एक पॉइंट और एक इसका वेक्टर गिवन हो जो उसके पैरेलल है, तो ये दो तरीके होते हैं हमारे पास वेक्टर फॉर्म में आंसर निकालने के, कार्टेशियन फॉर्म में आंसर निकालने के। अब देखते हैं हमारा सेकंड वाला तरीका कि equation of line passes through two given points. तो देखो equation of line passing through two points, तो ये एक लाइन एल है जो दो पॉइंट से पास हो रही है, दो पॉइंट इस पर है, एक पॉइंट ए है, एक पॉइंट यहाँ पे बी है। और आपको पता है एक आर्बिट्री पॉइंट तो हम लेते ही क्योंकि इक्वेशन में एक्स वाई जेड तो आना ही है, ठीक है। अब इन दो पॉइंट से पास होने वाली आपको लाइन की इक्वेशन यहाँ पे बनानी है। तो देखो आ, हमने जो इससे पहले वाला मेथड पढ़ा था, इससे पहले वाला ये वाला जो मेथड, हम क्या करते हैं इसी की हेल्प से इसमें इक्वेशन बना लेते हैं। कैसे, देखो इसमें एक पॉइंट हमें गिवन था तो हम अभी इस वाले पॉइंट को यहाँ पे क्या कर देते हैं, नेग्लेक्ट कर देते हैं। वही ए पॉइंट हमारे पास भी, ए पॉइंट यहाँ भी है, पी पॉइंट हमारे पास है, पी पॉइंट भी है, हमारे पास बस एक पैरेलल वेक्टर यहाँ पे क्या है, नहीं है। ये पैरेलल क्या है, वेक्टर यहाँ पर नहीं है। तो आपको ये तो पता ही है कि अगर दो पॉइंट हमें दिए हुए हों तो उस दोनों पॉइंट से पास होने वाले वेक्टर की इक्वेशन तो हम निकाल सकते हैं। कैसे, देखो यहाँ पे ए बी वेक्टर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए बी वेक्टर हम इजीली निकाल सकते हैं, X two minus X one I cap निकाल सकते हैं नहीं निकाल सकते, X two minus X one I cap plus हम, मैं एक्चुअल में इसको क्या जो पुराना मेथड था ना उसी के थ्रू सॉल्व कर रही हूँ कि एक पॉइंट है, एक आर्बिट्री पॉइंट है, मेरे को सिर्फ एक यहाँ पे पैरेलल वेक्टर लेकर के आना है, तो ये मैं ए बी जो वेक्टर है उसी को पैरेलल वेक्टर बना रही हूँ। तो देखो ये वेक्टर मेरा हो गया x two minus x one i cap, फिर ये हो गया y two minus y one j cap, plus आपका z two minus z one क्या हो गया, के कैप हो गया। तो इस लाइन के अंदर से मैंने ये वेक्टर निकाल दिया। तो वेक्टर क्या होगा, एक उसका एक पर्टिकुलर मैग्नीट्यूड भी होगा और उसका एक डायरेक्शन भी होगा। तो अब ये ए बी वेक्टर क्या होता है, वेक्टर्स तो फ्री होते हैं, आप उनका मैग्नीट्यूड चेंज नहीं करो, आप उनका वहाँ पर डायरेक्शन चेंज नहीं करो और वो फ्री है, हम उसको कहीं पर भी इधर उधर मूव कर सकते हैं। तो मैंने क्या कर लिया, इस ए बी वेक्टर को मैंने यहाँ पे इसके पैरेलल यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। ये वेक्टर को मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, पैरेलल ड्रॉ कर दिया। अब ये वेक्टर मेरा क्या हो गया, यहाँ पर ए बी वेक्टर हो गया। तो देखो मुझे यहाँ पे क्या मिल गया कि जो मेरा पॉइंट था उसमें से मैंने इन दो पॉइंट की हेल्प लेकर के एक वेक्टर बना लिया और उस वेक्टर को इस लाइन के ऊपर से उठा करके और मैंने इसको पैरेलल फॉर्म में रख दिया। तो अभी हम इस पॉइंट को नहीं देख रहे हैं, तो अगर पीछे वाली कंडीशन देखें, सिर्फ सीधे ये वाली कंडीशन देखें, तो एक लाइन का अगर एक पॉइंट हमें गिवन है, अगर एक पॉइंट हमें गिवन है और एक पैरेलल वेक्टर हमें यहाँ पे गिवन है, जैसे वेक्टर की इक्वेशन यहाँ पर ये थी, यहाँ वेक्टर की इक्वेशन क्या है, ये है, और एक पॉइंट कौन सा है, तो x one y one z one है जो कि यहाँ पर था। तो उस उस, उस लाइन की इक्वेशन वेक्टर फॉर्म में क्या होती है, यही होती है, A vector plus lambda B vector equal to R vector, यही हमारी इक्वेशन होती है। तो यहाँ पे भी हम लिख लेते हैं फिर, ठीक है। तो ये लिख दिया हमने R vector equal to A vector और लैम्बडा और ए बी वेक्टर, जो पैरेलल वेक्टर वही तो आता है यहाँ पे, ये बी वेक्टर आ रहा है ना, देखो R vector equal to A vector plus ये रहा लैम्बडा बी वेक्टर। तो यहाँ बी वेक्टर पैरेलल है तो बी वेक्टर आया, यहाँ ए बी वेक्टर पैरेलल है तो आपका ए बी वेक्टर आ गया। अब ए बी वेक्टर को हम फाइंड कैसे करते हैं, तो ए बी वेक्टर को फाइंड करने का हमारे पास फॉर्मूला होता है, हमने पीछे भी पढ़ा हुआ है कि ए बी वेक्टर फाइंड करना तो क्या करो, वेक्टर बी में से वेक्टर ए को सब्ट्रैक्ट कर दो। तो ए पॉइंट से आपका यहाँ पे क्या बनेगा, वेक्टर ए बनेगा, बी पॉइंट से आपका यहाँ पे क्या बनेगा, वेक्टर बी बनेगा। तो बी माइनस ए, तो वही तो हमने किया है, वेक्टर बी के एलिमेंट को वेक्टर ए में से सब्ट्रैक्ट किया, आई कैप, फिर वाई को में से किया, फिर जे कैप, इसमें से इसमें से किया के कैप। तो हम यहाँ पे ये पूरा ना लिख के, वेक्टर ना लिख करके हम इसकी ये वाली फॉर्म लिखेंगे वेक्टर, क्योंकि हमारी जो वेक्टर फॉर्म है उसमें क्या सॉल्व करना है वो हम लिखते हैं। तो vector B minus vector A, ये देखो यहाँ पे भी आपने अभी यहाँ पे वेक्टर ए इस फॉर्म में नहीं लिखा ना, इस फॉर्म में नहीं लिखा ना, आर वेक्टर को लिखा, अभी यहाँ हम सिर्फ वेक्टर की नेमिंग कर रहे हैं। तो ए बी वेक्टर आया कहाँ से, तो वेक्टर बी में से वेक्टर ए को सब्ट्रैक्ट करने से आया, तो बन गई आपकी इजीली वेक्टर फॉर्म। यही आपकी यहाँ पर क्या है, वेक्टर फॉर्म है। जब आपको दो पॉइंट यहाँ पे गिवन होंगे, दो पॉइंट से कोई लाइन पास हो रही है तो उसकी वेक्टर फॉर्म आप यहाँ से लिख लोगे।
ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया आर वेक्टर क्या है, हमने पीछे भी देखा था, क्योंकि यहाँ पे मैंने सबके पोजीशन वेक्टर नहीं बनाए, जैसे मैंने यहाँ पर बनाए थे ना, इस मेथड से भी हो जाता है भाई आप पोजीशन वेक्टर बनाओ, पोजीशन वेक्टर बनाओ, बट इसी से रिलेट करके मैंने समझा दिया, नहीं तो आप ओ ए वही ओरिजिन है, यहाँ पे आपका जीरो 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 होता है, तो आप पोजीशन वेक्टर बनाओ, आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, इसमें X I cap plus Y J cap plus Z K cap ऐसे भी आप वेक्टर बना सकते हो, या X minus zero I cap Y minus zero, तो वही चीज आपकी यहाँ पे बनने वाली है। तो वेक्टर आर क्या है, वेक्टर आर हमेशा दिमाग में रखना कि ये पोजीशन, ये आपका एनी पॉइंट जो है लाइन के ऊपर उसका वेक्टर बनाना, तो ये हमेशा एक्स वाई जेड की फॉर्म में होगा, इसको आर को आर रहने दोगे सोल्यूशन में तब भी चलेगा। वेक्टर ए कहाँ से आएगा, तो वेक्टर ए आपका आएगा यहाँ से, X I X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, position vector है तो इसकी इक्वेशन बनाओगे ये तो बनेगी X one minus zero I cap इस तरह से। फिर वेक्टर बी आपका यहाँ पे क्या होगा, तो वेक्टर बी आपका यहाँ पर हो जाएगा इसका X two minus zero I cap Y two minus zero, तो वही X two I cap Y two J cap और जेड टू आपका यहाँ पर के कैप। तो ये आपको यहाँ पे देखो फॉर्मूला भी याद रख लोगे, लेकिन पुट क्या करना है वहाँ गड़बड़ मत करना। तो अभी जो मेथड हमने यहाँ पे पढ़ा है उसका हम यहाँ पे क्या करते हैं एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। Find the vector and Cartesian equation of the line passing through the points. तो अभी हम सिर्फ यहाँ पे वेक्टर देखते हैं। तो वेक्टर के लिए हमारी इक्वेशन क्या थी कि vector R equal to vector A plus lambda vector B minus vector A हो गया। तो आर की जगह तो आर ही रहने दो, ए वेक्टर इस पॉइंट से आएगा तो इसका वेक्टर आप कैसे लिखोगे, माइनस का आई कैप, माइनस वन है माइनस का आई कैप, जीरो जे कैप लिखने की जरूरत नहीं है, और ये आपका टू के कैप हो गया। और बी से हमारा क्या आएगा, वेक्टर बी आएगा, तो ये हो गया three I cap plus four J cap plus आपका सिक्स कितना हो गया, के कैप हो गया। तो वैल्यू पुट कर दो, वेक्टर ए की value minus A plus two K cap हो गई, फिर plus lambda vector B minus A, तो सीधा माइनस कर दो, three I minus minus I, तो ये आपका फोर आई हो गया, ठीक है। फिर फोर जे माइनस कुछ है ही नहीं यहाँ पे, तो फोर जे ही रहेगा, सिक्स के माइनस टू के, तो ये भी आपका यहाँ पर फोर के ही रहेगा। तो ये आपकी सिंपल क्या हो गया, वेक्टर फॉर्म हो गई इक्वेशन की, किसकी, लाइन की। ये आपकी वेक्टर फॉर्म है इक्वेशन ऑफ लाइन की। तो देखो क्वेश्चन बहुत ही इजी है, समझ में आ रहे हैं तो बहुत इजी। अब कार्टेशियन इक्वेशन देखनी है तो पहले उसको देखें कैसे बनेगी वो। तो कार्टेशियन फॉर्म देखने के लिए या तो आप उसको पहले जैसे हमने पूरा सॉल्व किया वैसे ही कर लो, या आप वहाँ से आप आइडिया लगा करके भी लिख सकते हो। देखो ये हमने सॉल्व किया था ना पहले, इसको इक्वेशन के अंदर आर की वैल्यू रखोगे, ए की रखोगे, बी माइनस ए है वहाँ पर तो बी माइनस ए करके रखोगे, सॉल्व करोगे, कंपेयर करोगे, यही आएगा। लेकिन आप पहली इक्वेशन से ही थोड़ा आइडिया ले लो कि पहली इक्वेशन आपको यहाँ पे क्या कह रही है कि ऊपर x माइनस एक्स वन होता है, y माइनस वाई वन होता है, z माइनस जेड वन होता है, और जो पैरेलल लाइन हमारी है, पैरेलल लाइन कौन सी, ये वाली, इसके डायरेक्शन रेशियो से हम यहाँ पे क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। न्यूमरेटर तो आपका सेम रहेगा, चाहे आप यहाँ को सॉल्व करो चाहे वहाँ को सॉल्व करो, न्यूमरेटर आपके सारे के सारे सेम रहेंगे, लेकिन डिनोमिनेटर आपका यहाँ पर क्या आएगा कि जो लाइन पैरेलल है उसके डायरेक्शन रेशियोज हमें पुट करना है। तो यहाँ पे भी हम देखो सीधा का सीधा यहाँ पर लिख सकते हैं। देखो ये हमारा क्या हो गया, आपने वहाँ पे देखा था X minus x one upon A था तो ए क्या आ रहा था आपका? ये यहाँ पे समझा देती हूँ, देखो, ये रहा यहाँ, देखो। ए क्या हो रहा था? ये पैरेलल लाइन है, इसके आई का कंपोनेंट था। अब यहाँ पे पैरेलल लाइन कौन है? ए बी तो ए बी का आई का कंपोनेंट कौन है? X two minus x one है, क्योंकि ये वेक्टर दो पॉइंट है यहाँ पे तो ए से बी तक की डिस्टेंस जो होगी उसका एक्स कंपोनेंट से आपको डिवाइड करना है। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया? X two minus x one है तो ये आपके डायरेक्शन रेशियोज ये तीनों है, क्योंकि पैरेलल लाइन ए बी है, पैरेलल लाइन ए बी की इक्वेशन ये है, और ए बी की इक्वेशन में जो कंपोनेंट्स है ये वाले, वहां ए बी सी थे, यहाँ आपके ए बी सी थे क्योंकि डायरेक्ट गिवन थी, और यहाँ पैरेलल लाइन हमने बनाई है तो ये है। तो बस सिंपली आप इसको यहाँ पे लिख लो x two minus x one और दूसरा क्या है y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus का जेड वन होगा। तो ये आपके कार्टेशियन फॉर्म है, डायरेक्ट हो गया, नहीं तो आप पूरा सॉल्व करके कर सकते हो जैसा कि अभी हमने यहाँ पे किया था, बिल्कुल एज इट इज ये वाला, यस एज इट इज आप इसको सॉल्व करो, कंपेयर करो कंपोनेंट्स को और आप लिख लो। तो इतना करके तो करना तो आप कर सकते हो, बुक में भी आपको पूरा सोल्यूशन दिया हुआ है, लेकिन समझने वाली बात जो थी जब आप फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो यहाँ क्या रखोगे वो आपको दिमाग में होना चाहिए। तो बस यही चीज हम यहाँ पे रखेंगे। तो ये ध्यान रखना है, एक्स वन के नीचे एक्स वन आता है, वाई वन के नीचे वाई वन, जेड वन के नीचे जेड वन यहाँ पे आता है। अब हम, हम वापस उस क्वेश्चन पे चले, ये रहा हमारा क्वेश्चन कि भाई इसका कार्टेशियन फॉर्म में भी लिखो इक्वेशन, ठीक है। तो करूं यहाँ पे x one y one z one किसके होंगे, ए कैपिटल ए जो पहले वाले पॉइंट है उनके कंपोनेंट। तो एक्स माइनस एक्स वन तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस वन हो गया। वाई माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे जीरो हो जाएगा, पहले ऊपर ऊपर लिख दें, जेड माइनस जेड वन तो ये आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा, जेड माइनस टू हो जाएगा। और नीचे क्या होएगा, x two minus x one, तो ये अभी जस्ट हमने बी माइनस ए किया, ये क्या है ए बी वेक्टर ही तो है, ए बी वेक्टर को इसी, इसी तरीके से हमने सॉल्व किया था, तो ये फोर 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 आ जाएगा, तो इसके डिवाइड में फोर नहीं समझ में आ रहा है, three minus minus one four, ये आपका एक्स टू ये एक्स वन है, फोर माइनस जीरो तो ये भी आपका फोर, सिक्स माइनस टू तो ये भी आपका फोर हो गया। तो एक्चुअल में ये आपकी क्या है, ए बी वेक्टर ही है यहाँ पे, है ना, तो ये आपका हो गया। तो देखो कितना इजी हमारे ये दोनों टॉपिक्स हैं, तो बस फॉर्मूले याद रखने चार और उसमें बस वैल्यू पुट कर देना, कुछ सॉल्व करने की भी कोई जरूरत नहीं है। तो ये हमारे दोनों टॉपिक हो गए। तो आपका वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो रहा था क्योंकि अभी भी इसके इंट्रोडक्शन में चार टॉपिक और बचे हुए हैं और वो भी अगर वीडियो बनाए जाएंगे तो डेढ़ घंटे का हो जाता है, इसलिए उसको मैंने अलग कर दिया ताकि इस टॉपिक को आप बहुत अच्छे से विद एग्जाम्पल समझ सको। तो ये हमारे दो टॉपिक हो गए, इससे रिलेटेड आप क्वेश्चन करो जितने में आपको सेकंड इसका पार्ट भी इंट्रोडक्शन का मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया तो उसको चैनल को लाइक, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.